हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि जो किलोग्राम का इस तरह का प्रश्न होता है, इसे हल कैसे किया जाता है। तो देख सकते हैं यहाँ पर एक प्रश्न है, डेढ़ सौ ग्राम का दाम इक्कीस रुपये है तो सौ के जी का दाम कितना होगा? यानी सौ के जी को हम लोग एक क्विंटल कहते हैं। तो देखिए आपको कैसे निकालना है। यहाँ पर देखिए डेढ़ सौ ग्राम का दाम दिया हुआ है इक्कीस रुपये। तो सबसे पहले आपको इसको लिख लेना है। इसके बाद आपको इसका दो गुना कर देना है। डेढ़ सौ का दो गुना कितना होता है? वह होता है तीन सौ ग्राम। जब आप इसका दो गुना किए तो इसका भी आपको दो गुना करना है। इक्कीस में गुना दो से करें तो यह हो जाएगा बयालीस। यानी डेढ़ सौ ग्राम का दाम इक्कीस रुपये है तो तीन सौ ग्राम का दाम कितना होगा? वह होगा बयालीस रुपये। अब आपको यहाँ पर सौ ग्राम के दाम को निकालना है। सौ ग्राम के दाम को निकालने के लिए देखिए यहाँ पर तीन सौ ग्राम का दाम है बयालीस रुपये, तो आपको तीन से भाग लगाना है बयालीस में। यहाँ पर हो जाएगा तीन और यहाँ पर बयालीस। तीन से चार में भाग लगाएं तो यह लग जाएगा एक बार में, यहाँ से घटाने पर बचेगा एक, यहाँ से उतरेगा दो, तीन से बारह में यह लग जाएगा चार बार में और यह संख्या पूरा पूरा कट जाएगा। यानी सौ ग्राम का दाम कितना निकल करके आ गया, वह आ गया चौदह रुपये। अब देखिए आपको यहाँ से एक के जी के दाम को निकालना है। एक के जी का दाम देखिए आपको कैसे निकालना है। जो सौ ग्राम के दाम आता है इसमें दस से आपको गुना कर देना है, क्योंकि सौ ग्राम के दस बटखारे जो होते हैं वह एक के जी के बराबर होता है। अगर आप चौदह में दस से गुना कर देते हैं तो वह हो जाएगा एक सौ चालीस, यानी एक के जी का दाम कितना हो जाएगा, वह हो जाएगा एक सौ चालीस रुपये। देखिए सौ ग्राम का चौदह रुपये है तो एक के जी का निकालने के लिए आप इसके अंत में एक जीरो को बैठा सकते हैं। एक के जी का निकल गया एक सौ चालीस रुपये। तो देखिए यहाँ पर प्रश्न में पूछा जा रहा था कि सौ के जी का दाम कितना होगा, तो देखिए आपको एक सौ चालीस में सौ से गुना कर देना है, यानी चौदह से गुना एक में करें तो यह होगा चौदह। यहाँ पर देखिए एक जीरो है और यहाँ पर देखिए दो जीरो है, यानी कुल मिलाकर के हो गया तीन। तो इसके अंत में हम लोग तीन जीरो को लगा देंगे, यानी सौ के जी का मूल्य कितना हो जाएगा, वह हो जाएगा चौदह हजार रुपये। तो चलिए हम लोग एक प्रश्न को और हल करते हैं। तो देख सकते हैं पर दूसरा प्रश्न है, पचास ग्राम का दाम चार रुपये है तो सौ के जी का दाम कितना होगा। सबसे पहले आपको लिखना है पचास ग्राम बराबर चार। अब आपको यहाँ से सौ ग्राम का दाम को निकालना है। पचास ग्राम का दो गुना होता है सौ ग्राम, यानी हम लोग चार का भी दो गुना करेंगे वह हो जाएगा आठ रुपये, यानी पचास ग्राम का चार रुपये तो सौ ग्राम का दाम आठ रुपये होगा। अब आपको यहाँ से एक के जी के दाम को निकालना है।
एक kg का दाम को निकालने के लिए जो सौ ग्राम का दाम आता है, उसमें आप दस से गुना कर सकते हैं या फिर इसके अंत में एक जीरो को बैठा सकते हैं, वह हो जाएगा अस्सी रुपये। यानी एक kg का दाम कितना निकल करके आ गया, वह आ गया अस्सी रुपये। अब हम लोग यहाँ से निकालेंगे सौ kg का, तो आपको अस्सी में सौ से गुना कर देना है। देखिए यहाँ पर आठ है और यहाँ पर एक, आठ से गुना एक में करें तो यह हो जाएगा आठ। यहाँ पर देखिए एक जीरो है और यहाँ पर दो जीरो, यानी कुल मिलाकर के हो गया तीन। तो हम लोग यहाँ पर तीन जीरो को बैठा देंगे। यानी अगर पचास ग्राम का दाम चार रुपये है तो सौ kg का दाम कितना होगा, वह होगा आठ हज़ार रुपये। तो आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे कि इस तरह का जो किलोग्राम का प्रश्न होता है इसे हल कैसे किया जाता है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा।